देवी भागवत ग्रंथ के अनुसार वैसे तो माँ दुर्गा का वाहन सिंह है, लेकिन इसी ग्रंथ में बताया है कि हर साल नवरात्रि पर देवी अलग अलग वाहनों पर सवार होकर धरती पर आती हैं। देवी के अलग अलग वाहनों पर सवार होकर आने से देश और जनता पर इसका असर भी अलग अलग होता है। सोमवार या रविवार को घट स्थापना होने पर माँ दुर्गा हाथी पर सवार होकर आती हैं। शनिवार या मंगलवार को नवरात्रि की शुरुआत होने पर देवी का वाहन घोड़ा माना जाता है। गुरुवार या शुक्रवार को नवरात्रि शुरू होने पर देवी डोली में बैठकर आती हैं। बुधवार से नवरात्रि शुरू होने पर माँ दुर्गा नाव पर सवार होकर आती हैं। देवी के वाहन का शुभ अशुभ असर माता दुर्गा जिस वाहन से पृथ्वी पर आती हैं उसके अनुसार साल भर होने वाली घटनाओं का भी आकलन किया जाता है। देवी जब हाथी पर सवार होकर आती हैं तो पानी ज़्यादा बरसता है। घोड़े पर आती हैं तो पड़ोसी देशों से युद्ध की आशंका बढ़ जाती है। देवी नौका पर आती हैं तो सभी की मनोकामनाएं पूरी होती हैं और डोली पर आती हैं तो महामारी का भय बना रहता है। ऐसे ही एक और श्लोक का वर्णन किया गया है जिसमें बताया गया है कि देवी किस वाहन से वापस जाती हैं, यानी जिस दिन नवरात्रि का अंतिम दिन होता है उसी के अनुसार देवी का वाहन भी तय होता है। देवी भागवत के अनुसार रविवार या सोमवार के दिन देवी भैंसे की सवारी से जाती हैं तो देश में रोग और शोक बढ़ता है। शनिवार या मंगलवार को देवी मुर्गे पर सवार होकर जाती हैं जिससे दुख और कष्ट की वृद्धि होती है। बुधवार या शुक्रवार को देवी हाथी पर जाती हैं, इससे बारिश ज़्यादा होती है। गुरुवार को माँ दुर्गा मनुष्य की सवारी से जाती हैं, इससे सुख और शांति की वृद्धि होती है। चैत्र नवरात्रे तेरह अप्रैल से शुरू होने जा रहे हैं। इनका समापन 22 अप्रैल को होगा। इस नवरात्रे माँ दुर्गा का आगमन घोड़े पर हो रहा है, जबकि प्रस्थान मनुष्य वाहन से होगा। मंगलवार के दिन चैत्र नवरात्रि का आरंभ होने से माँ दुर्गा देवी का आगमन घोड़े पर हो रहा है, जो राष्ट्र के लिए शुभ कारक नहीं है। राष्ट्र में भय एवं युद्ध की स्थिति बनी रहेगी। लेकिन नवरात्रि में नौ दिन देवी की अर्चना पूजा से देवी प्रसन्न होंगी, जबकि देवी की विदाई गुरुवार 22 अप्रैल को होगी। गुरुवार को विदाई होने से मनुष्य वाहन से देवी जाएंगी, जो राष्ट्र के लिए सुख समृद्धि कारक होगा। आशा करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। धन्यवाद। जय माता दी।